नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सुमित और स्वागत है आपका आज की इस वीडियो में। आज की इस वीडियो में मैं नए ड्राइवर्स को होने वाली एक बहुत ही बड़ी प्रॉब्लम के बारे में चर्चा करने वाला हूं कि अप हिल पर स्टीप जगह पर आप गाड़ी कैसे चढ़ाएं गाड़ी को बिना पीछे लिए। तो ये प्रॉब्लम वैसे तो आम है नए ड्राइवर्स में और उन्हें पता नहीं रहता है, क्योंकि नॉर्मली क्लच को कैसे छोड़ना है, स्टीयरिंग को कैसे कंट्रोल करना है, कैसे गाड़ी को आगे बढ़ाना है, कैसे रोकना है, यही बेसिक चीज़ में आती है। जब आप स्टीप वगैरह पे चढ़ाने के लिए ट्यूटोरियल लेते हैं तो ये वाले जो ट्यूटोरियल हैं एक थोड़े से एडवांस टाइप के हो जाते हैं, तो इन्हें थोड़ा सा आप ध्यान से देखिएगा। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, हमने एक ऐसी जगह चुनी है जो रोड से थोड़ी सी नीचे की तरफ आ रही है और यहाँ पर अच्छी खासी चढ़ाई है। यहाँ पर चढ़ाई करके मैं आपको गाड़ी को बताऊंगा कि गाड़ी को कैसे बिना पीछे लिए गाड़ी को सीधा आगे बढ़ाएं, क्योंकि कई बार ऐसी सिचुएशन आपको घाटों पे आ जाती है। जब भी आप अप हिल में या कहीं पे ब्रिज पर या फिर कहीं पे फ्लाईओवर पे चढ़ाई करते हैं और ऐसे में अगर ट्रैफिक में आपको रुकना पड़ा, फिर आपको गाड़ी को एकदम से यदि पिकअप करना पड़ा तो पिकअप नहीं हो पाती है और गाड़ी पीछे जाती है। तो पीछे जाने के कारण डर लगता है और उस डर में हड़बड़ाहट में गाड़ी आगे नहीं जा पाती और पीछे ही जाया जाती है और पीछे से कोई गाड़ी तो उसमें ठुक जाती है। तो वैसे तो बहुत मेजर प्रॉब्लम है, तो ज़्यादा देर नहीं करते हैं और आपको बताते हैं कि किस तरीके से गाड़ी को अप हिल पर चढ़ाया जाता है। अभी मैं गाड़ी के अंदर हूँ और इस स्टीप चढ़ाई पर गाड़ी चढ़ाने के लिए आपको दो तरीके की स्किल सीखनी होगी। एक तो नॉर्मल हाफ क्लच वाली है और एक में आपका हैंड ब्रेक यूज़ होगा। तो स्टार्टिंग में आप बिगिनर हैं तो आप हैंड ब्रेक वाली जो टेक्निक है उसका यूज़ करेंगे, बाकी प्रैक्टिस करते करते आपको जो हाफ क्लच वाली टेक्निक है वो ऑटोमेटिकली प्रैक्टिस में आ जाएगी। तो सबसे पहले तो आप देखें, मैं गाड़ी को स्टार्ट कर लेता हूँ। तो ये मैंने गाड़ी को स्टार्ट कर लिया है। अभी मेरा हैंड ब्रेक लगा हुआ है। अब गाड़ी को स्टार्ट करने के बाद आपको नॉर्मली पूरा क्लच प्रेस करना है, ब्रेक पर पाँव रखना है और फर्स्ट गियर को लगाना है। ठीक है, फर्स्ट गियर लगाने के बाद आपको हैंड ब्रेक को लगा के रखना है, ब्रेक को छोड़ देना है। आपकी गाड़ी पीछे नहीं जाएगी। जो आपकी गाड़ी नॉर्मली छोड़ने पे लुढ़क जाती है वो नहीं लुढ़केगी। और फिर आपको थोड़ा सा क्लच छोड़ना है और हल्का सा एस्केलेटर ना भी दें तब भी आपको, जैसे ही आप इतना क्लच छोड़ेंगे आपको पता लगने लगेगा कि जो गाड़ी है वो आगे जोर लगा रही है। तो अब जैसे ही गाड़ी आपका आगे की तरफ जोर लगाने लगे, आपको हैंड ब्रेक उतार देना है और आपको स्पीड जो है आगे की तरफ गाड़ी को बढ़ाना है। आप देख सकते हैं ये गाड़ी मेरी आगे की तरफ बढ़ गई। एक बार फिर से पीछे लेता हूँ मैं गाड़ी को।
और आप ध्यान से देखेंगे गाड़ी मेरी पीछे नहीं जा रही है। हैंड ब्रेक मैंने लगा दिया और मेन ब्रेक जो है वो मैंने छोड़ दिया। उसके बाद मैंने क्लच दबाया, फर्स्ट गियर को लगाया, हैंड ब्रेक को मैंने लगा के रखा और क्लच को थोड़ा सा आधा छोड़ा। टेंशन मत लीजिए, ये हाफ क्लच टेक्निक है। कई लोग इससे मानते हैं कि क्लच बर्न होता है, लेकिन इससे कोई खास ज़्यादा क्लच बर्निंग नहीं होती है। आपको हल्का सा एक्सलेटर देना है, बिल्कुल हल्का सा। जैसा कि आप यदि RPM metre पर देखेंगे तो मेरी सुई केवल 800 से 1000 के बीच जा रही है, बस इससे ज़्यादा एस्केलेटर आपको नहीं देना है। और जैसे ही आप एस्केलेटर देने लगेंगे आपकी गाड़ी आगे की तरफ जोर लगाने लगेगी और फिर आपको हैंड ब्रेक को आराम से उतारना है और आपकी गाड़ी को क्लच के साथ ही, क्लच को पूरा छोड़ना नहीं है और आपको आगे की तरफ बढ़ाना है। तो ये अप हिल में या स्टीप चढ़ाई में गाड़ी को चढ़ाने की प्रॉपर टेक्निक है। दूसरी टेक्निक होती है हाफ क्लच वाली। तो उसके लिए आपको क्या करना है कि ये वाली जो टेक्निक है नॉर्मली टाइम कंज्यूमिंग होती है, लेकिन यदि आप बिगिनर हैं तो आपको टाइम के प्रति ज़्यादा मोह नहीं रखना चाहिए। बाकी आप अगर जितनी जल्दबाजी दिखाएंगे आपको गाड़ी का एक्सपीरियंस उतना कम आएगा। बिल्कुल आराम से सीखें, कोई जल्दबाजी ना रखें। तो आप अगली टेक्निक अगर मैं आपको बताऊं तो वो सिंपल है। इस टेक्निक में आपको फर्स्ट गियर लगाना है। सबसे पहले आपको ब्रेक पर पैर रखना है, फिर आपको फर्स्ट गियर लगाना है क्लच दबाकर, और क्लच को आधा छोड़ने के बाद फटाक से गाड़ी को आगे बढ़ा लेना है। इस वाली टेक्निक में आपको फुर्ती की ज़रूरत पड़ेगी, आप ज़्यादा देर वेट नहीं कर सकते जैसा कि आप हैंड ब्रेक वाली टेक्निक में कर सकते हैं। तो इसीलिए मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप हमेशा हैंड ब्रेक वाली टेक्निक का ही यूज़ करें। तो ये थी दोस्तों uphill पर गाड़ी को चढ़ाने की टेक्निक, किस तरीके से आप क्लच, हैंड ब्रेक और आपके गियर का प्रॉपर कंपोजिशन में यूज़ करके गाड़ी को बिना पीछे लुढ़के आप गाड़ी को सीधे आगे बढ़ा सकते हैं। उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा। यदि समझ में नहीं आया तो आप वीडियो को एक बार और रिवाइंड करके देख लीजिए। बाकी मैं हमेशा अपनी हर वीडियो में बोलता हूँ कि गाड़ी चलाना is not a skill, ये आपकी बॉडी की एक नॉर्मल हैबिट है, जिस तरीके की बाकी हैबिट होती है। तो जैसे जैसे आप जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे उतना आपकी आदतों में ये टेक्निक आती जाएगी। टेंशन मत ले, अगर शुरू में आपसे नहीं भी होता है तो बस आप प्रैक्टिस करें, और प्रैक्टिस करते समय एक स्किल्ड ड्राइवर को या जो भी गाड़ी जो चलाना अच्छे से जानता हो उसको अपने साइड में बिठा के रखें। बाकी आप ड्राइविंग से रिलेटेड मेरी एक पूरी प्लेलिस्ट है, आप उसे चेकआउट कर सकते हैं। और अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। बाकी मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद, बाय बाय।